अब यहादा पर अपसंद नहीं करूंगा मैं पहले प्राइज आक्षिन को वैच आट करूंगा फिर जाकर ट्रेड करना पशंद करूंगा और मैंने आपको clear clear mention किया था यह चीजों को देखते हो तो यहाँ पर पहले ही बार क्या होता है जैसे open होता है यह downside momentum कर जाता है यह अच्छा नहीं लगा फिर जाकर उसके बाद ओपनीं की candle भी अच्छी नहीं लगी तो मैंने दोनों भी चीज में बोला क्या भी आप पर और इसी की बाद अगर आप continue से देखते हो तो मैं आपको यह भी दिखा देता हूँ कि मेरे members के साथ मैंने क्या share किया तो भी दिखा देता हो अगर आप देखते हो तो आगे चलते है तो यह अगर ओपन करके देखते हो यहां पर क्या मैंने क्या है तो अगर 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 करना नहीं है तो सेलिंग करना नहीं है आमें बाइंग प्लेश में मार्केड होनी की वज़े से क्लियर मेंशन करके रखा ता फिर आगर अगर अब कंटिव से देखते हो यह पर लें एज आप नौ लॉकिंग अट फर्स केंडल वेट करना पड़ेगा फोर सेकंड आप के लिए वेट करना पड़ेगा क्लियर में अच्छा हुआ नहीं पिर इसके बाद सारी चीज़े में मेंशन करता रहता हो कि कहा ट्रेड करना कैसे करना क्या क्या होता है यह पिर में ग्रूप के लिए में सारी चीज़े आलड़ी पोश्ट करता रहता हो ता कि उनको मार्केट समझ में आ जाए उनको यह समझ में आ जाए कि मार्केट में ट्रेड कैसे किया जाता है प्लान कैसे करते हैं हम किस तरी की से करते हैं आज जब मार्केट को ओपनिंग हुआ था न किया only 200 quantity के साथ क्योंकि 17,000 कहा quantity है and 200 quantity कहा है बहुत ज़्यादा difference है मैं क्यूंकि मुझे पहली candle के के अस्पास मार्केट का मोमन्टमम दिखने लगा तो का साड़ बें जाने वला कोई भी चीज जब भी बोलता हो तो उसका बेज़ लेकर बोलता हो मतलब मुझे दखता है में उसको मैं चन इक करता हूश तब जा कर कोई बोलता हो मतल है मॉई होपन होने के बाद जाता quantity को कम कर दिया तो आप यहाँ पर open करके देखते हो तो आज आपको loss भी दिखा होगा 1390 रुपेज का loss दिख रहा होगा कल 17,000 quantity में जितना profit हुआ था यह उसका 0.2% भी profit नहीं है 0.2% भी profit नहीं है इतना कम loss में मैंने book कर दिया था क्या लगता आपको यह 1400 रुपी जो 1400 जो loss हुआ है यह loss रिकवर करने के लिए क्या मैं और 200 quantity लेता तो रिकवर नहीं हो जाता एक से दो पॉंट में रिकवर हो जाता है लेकिन मुझे loss को रिकवर करना नहीं है पहली बात को समझो कि ट्रेडर कभी भी loss को रिकवर नहीं करता है वो हमेशा मार्केट को देखने को तो पैसा बनना तोड़ा सा डिफिकल्ट होने वाला है पैसा बनाने के लिए पहले मार्केट को समझनी की कोशिश करू फिर जाकर ट्रेड करो ताकि आने में बढ़ा पैसा यहां से बने एक प्र प्लान आपके बास एक पैले रेडी होना चाहिए यहां से जो सेलिंग मार्केट में नीचे आया सड़नली जाकर इसको कोई ज्याद पकट नहीं पाएगा और कोई पकट नहीं सकता है तो इस चिसको हमेशा याद रखो कि आप इस जल्दबाज में यहां पर कभी भी ट्रेड मत करना निप्टी में मैं एक चोटा से ट्रेड यह फिर यह नीचे आया मैंने किया कि जहां पर मैंने एंटरी किया था बस जैसे उपर चला गया मैंने बस पॉस्ट यहां पर एसल लगा दिया फिर यह नीचे आकर एसल हीट कर गया तो मैंने छोटा सा प्रॉपिड या पर बुक किया जो लॉस कई ना कई नियर बूट तीन हा लाटने तो profits को समखनेक कोशिश करो अभी चलो बैंक लिपटी को देखे कर सकते कर के स प्लाइन प्लान करते हैं में अगर आप यहाँ पर ओपन करके देखते हो तो क्लियर ली क्या क्या मेंशन किया चीजों को देखने कोशिच करो क्लियर मेंशन हुआ है कि सेकंड आपके बाद देखना पड़ेगा पहले आप में कुछ दिखनी रहा है क्लियर क्लियर मेंशन किया है यह होता है ट्रेडिंग यह होता है ट्रेडर की ट्रेडर कैसे होता है कि मा से समझें को कि किस तरी की से प्लान किया आज भी उस तरी की से प्लान करेंगे अज प्लान करेंगे आज हम भैंक निंग करेंगे तो हम बेइंगल को बाई कानना पसंद करेंगे, क्योंकि market आज रेंज में खड़ा है, completely अच्छे रेंज में खड़ा है, वो भी ऊपर के लिफल पे अच्छे इस रेंज में बना रखा है, अगर कल बेइंगल इसी रेंज के अंदर-अंदर कही फर भी open हो जाता है, तो बस हम इसी रेंज के अंदर यह जैसी यह 630 के आसपास आसपास से क्रॉस कर जाएगा, 630 को 630, 640, अगर आप सेफर साइड जाना चाहते तो 650 यह सारे लेवल पे, मतलब की 43,000, 650 से लेकर 43,000, 630, इसके बीच में मार्केट अगर कही पर भी थोड़ा बहुत निकल दा है, इसके बीच में मार्केट को बाई करनी की कोशिश कर सकते हो, अगेन हमारा टार्गेट 44,000 के लिए हम प्लान आउट करने वाले है, लेकिन दीरे दीरे चोटे-चोटे टार्गेट लेते हैं चलना, क्योंकि मार्केट अभी कही ना गई, बड़े अगर आप मार्केट को करना पसंद करेंगे, 200-200 रुपिच के टार्गेट लेंगे, ज्यादा बड़े टार्गेट नहीं लेंगे, अगर 650 के उपर क्रोस कर जाता है, तो 800-850 यह मारा पहला टार्गेट रहेगा, इसी टार्गेट के लिए हम प्लान करने वाले हैं, तो अभी मार्केट आप देख किसे मोमेंटम नहीं कर पाता है, लेकिन सेलिंग में मार्केट बहुत तीज नीचे आता है, जैसे कि यह पर पहली केंडल बनाई थी, तो इसी तरीकी से आपको आने वाले टायमें भी प्लान करना पड़ेगा, हम एक अच्छा टेड मिलेगा, कि मार्केट आगर इसी रेंज 350, यह साहरे लेवर्स के आसपास-ासपास कही पर भी आकोर उपन हो जाता है, तो फिर से मार्केट मेरे लिए एक रेंज बाउंड मार्केट देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि साहरे लेवर्स इसके लिए फिर से वापस ते में इसी रेंज के अंदर-ा-अदर फोज वाला और यहाँ पर यह लेवल के आसपास मैंने मेरे मेंबर्स के भी एक बार दिया था मार्केट को सेल करने के लिए दिया था और यहाँ पर उनको भी अच्छा profit मिल गया था लेकिन मैं ज्यादा quantity को यूज नहीं करने वाला था भले मार्केट यहाँ से नीचे आ रहा हो लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर मार्केट को यूज नहीं करने वाला मैं यहाँ पर आपको आई तिंक दिखा सकता हो तो आपको मैंने कहाँ पर मेंशन किया था उन लोगों के लिए यहाँ पर थोड़ा से चलते हैं यहाँ पर मेंशन किया और वहाँ पर हमें एक टार्गेट भी छोटा मिल गया था लेकिन एक बात को यादर को ट्रेडर हमेशा ऐसे प्लान करता है वो एक सेंटिमेंट को मुमेंटम को ट्रैक करता है कि उसको चाहिए एक मुमेंटम मतलब मैं एक बार यहां पर एंट्री लू तो मार्केट ऐसे गिर हम सक्यापिंग बोलते हैं कि छोटी सी कि लिए ट्रेड कर जाते हैं जैसे कि मैंने निप्टी दॉट sव को पता है रेंज में con trainee कहा ओब पर जाता Гуд सेलिंग तभी करने वाले जब maARKET कication 443,000 के नीचे मार्य जब तक लेकीं नीकलता तब तक हम है घ्रेसव नहीं होनने वाले आग्रेसुने वाले मार्के में तो उसके नीचे मार्केट नहीं आता है तब तक हम अगरेशिव सेलिंग के लिए थोड़ा सा वेट अन्वाच करेंगे बाइंग साड़ के लिए अगरेशिव ने जाना है जैसे कि 43,650 के उपर हम एग्रेशिव बाइंग बन सकते मार्केट में थोड़ा सा लेकिन बीच में मार्केट कई बर भी ओपन नहीं होना चाहिए अगर एक range में अगर market open हो जाता है तो फिर मैं ज्यादा सोचूंगा नहीं है अपर फिर वे selling करना ज्यादा prefer करूंगा क्योंकि हो क्या जाएगा मार्केट में यहाद से भी एक बार मोमेंटम किया फिर उपर गया फिर रेंज क्रेट किया अगर फिर से सीधे यह लेवल के आसवास अपर कई पर open हो जाएगा तो फिर इसको बाइंग में ज्यादा कोई वे इसको रोक नहीं पाया का और सीधे सीधे नीचे जाने की कोशिश क करेगा तो इसी तरीके से बस बड़ा गैप डाउन या फिर गैप यह दोनों ही चीजे मार्केट को एक ट्रेंडिंग मार्केट दिखा सकती है तब अच्छा प्रॉपिट हमें मिल सकता है वरना अगर मार्केट बीच में कई पर open हो जाता है तो हम थोड़ा सा वापस से साड करना था निप्टी ने भी एक upper level पे आसपासर काफी अच्छे से होल्ड किया है निप्टी का भी सेम प्लाण करेंगे अभी सेलिंग के लिए को ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे लेकि सेलिंग में हमें प्लान करना है तो हम यहाँ पर इसको प्लान कर सकते एीं थाटीन केंडल को अबजर्व करेंगे पहली केंडल कौनसे डारेक्शन में निकलती है उसके बाद ही हम ट्रेड करना पसंद करेंगे इसको क्योंकि मार्केट आप भी आलड़ी कहीं आप देखोगे तो उपर तो जा रहा है लेकिन दीरे-दीरे बड़ी-बड़ी केंडल बना रहा है यह आप देखोगे तो उपर जा रहा है एक बड़ी-इक केंडल बना रहहे फिर एक बड़ी-くैंडल बना रहा है लेकिन असको follow-up नहीं कर पा रहा है इसका मतलब क्या है मार्केट में रुख गया अगर मार्केट सीधे यह लेवल के आसपा सब्सक्रा कई पर उपन हो जाएगा तो फिर इसको रोकना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा एंद फिर से इसको सेलिंग में जाने के लिए कोई इसी रहेगा हमारे लिए ट्रेड करना तो बड़ा गैप डॉन होगा तभी हमारे लिए अच्छा ट्रेंडिंग मार्केट देखने के लिए मिल सकता है फॉप आप समठ गयोंगी किस तरी किसे ट्रेड़ प्लान बनाते हैं और किस तरी किसे मार्केट को समठते हैं मिलते किसी नेक्स शुड़े में तब तक लिए बाबाई एर्यों टेक केर